जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सितंबर माह के दूसरे सप्ताह के मेष राशिफल के बारे में। 8 सितंबर से 14 सितंबर तक का समय मेष राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है, तो आपसे निवेदन है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें, जिससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए जानते हैं मेष राशि के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यदि हम 8 तारीख की बात करें तो 8 सितंबर को चंद्रमा की स्थिति आपके नौवें भाव में रहेगी। नौवां भाव जो होता है वो भाग्य का भाव होता है। चंद्रमा का भाग्य के भाव में आकर आपके भाग्य को मजबूत करेंगे। यहाँ आपको अपने भाग्य का साथ मिलेगा। आर्थिक रूप से आप खुद को स्ट्रांग यहाँ महसूस करने वाले हैं। लेकिन साथ ही शनि और केतु भी आपके नौवें भाव में हैं। यहाँ आपके नौवें भाव में विष योग का निर्माण भी हो रहा है, जो आपके लिए अस्थिरता ला सकता है। जब चंद्रमा केतु के साथ होता है तो विष योग का निर्माण करता है, तो यहाँ आपके अंदर एक चिड़चिड़ापन देखने को मिल सकता है। तो आपको अपने स्वभाव पर नियंत्रण रखना होगा। आर्थिक दृष्टि से ये दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आप व्यापार करते हैं चाहे नौकरी करते हैं, आर्थिक तौर से ये दिन आपके लिए बेहतर दिन रहेगा। अब बात करते हैं 9 सितंबर से 11 सितंबर। 9 सितंबर को चंद्रमा अपनी राशि बदलेंगे और चंद्रमा आपके दसम भाव में गोचर करेंगे। दसवां भाव जो होता है कर्म का भाव होता है, परिश्रम का भाव होता है। तो यहाँ आपका परिश्रम अधिक रहेगा और धैर्य से और मेहनत से किए गए कार्यों में आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। विद्यार्थियों के लिए ये दिन बेहतरीन दिन रहेंगे। आप अपने मन को एकाग्र करके अध्ययन में रुचि ले सकते हैं। पारिवारिक जीवन भी अच्छा रहेगा। इस समय वैवाहिक जीवन भी आपका सुख में रहेगा। इस समय अविवाहित लोगों के लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। भौतिक सुख साधनों की वृद्धि आपके लिए हो सकती है। इस समय आपके कार्यों की प्रशंसा होगी। कार्यक्षेत्र पर आपका मान सम्मान होगा। आप प्रशंसा के पात्र यहाँ बन सकते हैं। जो बेरोजगार लोग हैं उनको रोजगार प्राप्ति के नए अवसर मिल सकते हैं। रोजगार के लिए इन दिनों में आप प्रयास जरूर करें। आपके किए गए प्रयास सफल हो सकते हैं। अब बात करते हैं 12 से 14 सितंबर के बारे में। तो चंद्रमा आपके 11वें भाव से गोचर करेंगे। 11वां भाव लाभ का भाव होता है। ये समय आपके लिए लाभ से भरा होगा। हर तरह के लाभ की प्राप्ति आपके लिए होगी। प्रेम संबंध से जुड़े हैं तो वहाँ आपको सफलता मिलेगी। शादी के योग बनेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध बनेंगे। मधुर वातावरण परिवार का रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये समय बेहतरीन समय रहेगा। विद्यार्थियों को इस समय अपने शिक्षकों का साथ मिलेगा। धन संबंधी जो भी परेशानियां थीं वो दूर होंगी। आय के स्रोत आपके लिए बनेंगे। आपके द्वारा लिए गए निर्णय सफल होंगे।
इस समय संतान की तरफ से कोई खुशखबरी भी मिल सकती है या संतान सुख की प्राप्ति भी आपके लिए हो सकती है। इस समय आपको भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति होने वाली है। जो मेहनत आपने पिछले दिनों में की है उसका शुभ परिणाम आपको देखने को मिलेगा। परिवार का वातावरण अच्छा रहेगा। पारिवारिक रिश्ते आपके मजबूत होंगे। 14 सितंबर की दोपहर में चंद्रमा आपके बारहवें भाव में गोचर करेंगे। ये समय आपके लिए विदेश से लाभ की प्राप्ति के लिए बेहद शुभ रहेगा। यदि आप विदेश से कोई व्यापार करते हैं, आयात निर्यात का कार्य करते हैं, तो आपको यहाँ अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।